हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इम्पल्स के बारे में। सबसे पहले बच्चों देखते हैं कि ये इम्पल्स क्या होता है। There are two types of changing velocity of an object. देखिए, कोई भी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी को चेंज करने के, अ, ओनली टू टाइप्स हो सकते हैं। कौन-कौन से? First one, by applying a force of large magnitude for a very short duration of time. देखिए, एक लार्ज फोर्स, ठीक है, एक बहुत ज्यादा मैग्नीट्यूड का फोर्स है, उसे थोड़े से टाइम के लिए अप्लाई किया जाए, उसे थोड़े से टाइम के लिए अप्लाई किया जाए। एक तो टाइप है बच्चों ये, ठीक है, जो कि आपने देखा। इसका मतलब देखिए कि एक मैं हमर है उससे एक नेल, मतलब एक हथौड़े से एक कील पर, ये एक कील है, इस पर मैं अगर एक हथौड़ा ठोकूं तो मैं क्या करूंगा बच्चों, एक बहुत ही लार्ज मैग्नीट्यूड का फोर्स है वो इस पर अप्लाई कर रहा हूं और थोड़े से टाइम के लिए, और ये कील क्या करेगी, ये इस, ये जो कील है वो इस वॉल में चली जाएगी। एक तो ये तरीका है, कौन सा, by applying a force of a large magnitude for a very short during of time. एक बहुत ज्यादा मैग्नीट्यूड का फोर्स बहुत थोड़े से देर के लिए अप्लाई किया जाए। या फिर दूसरा तरीका है by applying a force of a small magnitude for a long duration of time. या फिर मैं यूं करूं कि एक थोड़े से मैग्नीट्यूड का फोर्स है वो बहुत लंबे टाइम तक अप्लाई करूं किसी भी ऑब्जेक्ट पर। या फिर मैं यूं करूं, ये जो है वो कील मैंने ले ली है, इसी पर एग्जांपल बताता हूं, और इस पर मैं थोड़ा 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 लगा ही रहा हूं, ठीक है, बहुत लंबे टाइम तक थोड़ा थोड़ा फोर्स अप्लाई करूं। ये दो ऑप्शंस है। एक गाड़ी खड़ी है बच्चों यहां पर और मुझे इसे धक्का देना है यहां से, तो फिर मैं क्या करूं, यहां से दस एक बंदे इकट्ठे लगे और इस पर इकट्ठा सारा, मतलब इकट्ठा ही बहुत ही लार्ज मैग्नीट्यूड का फोर्स अप्लाई कर दूं और इस गाड़ी को मैं आगे ले जाऊं। या तो ये ऑप्शन है, या फिर मैं क्या करूं कि ये गाड़ी बहुत भारी है लेकिन इस पर मैं अकेला लगा रहा हूं और बहुत लंबे टाइम तक थोड़ा सा फोर्स अप्लाई करता रहूं। तो मतलब उस गाड़ी की वेलोसिटी में चेंज करने के दो ऑप्शन से, या तो फिर मैं बहुत लार्ज सा, बहुत ही लार्ज मैग्नीट्यूड का फोर्स उस गाड़ी के ऊपर थोड़े से टाइम के लिए लगा दूं, या फिर मैं क्या करूं, उसी गाड़ी के ऊपर मैं थोड़े से मैग्नीट्यूड का फोर्स बहुत लंबे टाइम तक लगाता रहूं। ये दो ऑप्शंस हो सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी में चेंज करने के लिए। इसका मतलब क्या हुआ So the change in velocity cause in an object depends on the product of force and time interval of imposing that force. इसका मतलब क्या हुआ? देखिए, इसका मतलब सिर्फ इतना हुआ कि किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर किसी भी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी जो चेंज है वो ओनली दो फैक्टर्स पर डिपेंड करती है बच्चों। किस किस पर? एक तो फोर्स पर और एक है टाइम इंटरवल पर। इन दो चीजों पर है डिपेंड करती है कौन है? वेलोसिटी चेंज। तो मैं ये बोल सकता हूं the product of applying force on a body and time interval for which the force is imposed is called impulse. Impulse क्या है बच्चों? प्रोडक्ट है किस किस का? फोर्स का, और ये फोर्स लगाने में जितना टाइम इंटरवल लगा। इंपल्स क्या है बच्चों? प्रोडक्ट है किस किस का? फोर्स का, और वो फोर्स लगाने में जितना टाइम इंटरवल आप ले रहे हो कि एक फोर्स बहुत बड़ा है, एक लार्ज मैग्नीट्यूड का फोर्स है वो, और very short during of time, ये जो टाइम है और ये जो फोर्स है, इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या होगा बच्चों? इंपल्स होगा। क्लियर हुआ कि नहीं? बिल्कुल हुआ। It is represented by I vector. और इंपल्स को किससे रिप्रेजेंट किया जाता है? आई वेक्टर से रिप्रेजेंट किया जाता है। This is a vector quantity. और ये कौन सी क्वांटिटी है बच्चों? वेक्टर क्वांटिटी है, मतलब कि इंपल्स का मैग्नीट्यूड पता होने के साथ साथ हम उसकी डायरेक्शन भी पता कर सकते हैं। एंड इसका जो फॉर्मूला है वो क्या होगा बच्चों? Impulse is equal to force into time interval. अभी आपको बताया इंपल्स क्या होता है, product of a force and time interval. Clear है कि नहीं? बहुत बढ़िया। इस पर एक बार दोबारा रिव्यू लेते हैं अपन, देखते हैं कि ये क्या-क्या चीजें थी। इंपल्स के बारे में पढ़ रहे थे बच्चों। इंपल्स क्या होता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है, उस वेलोसिटी में चेंज है वो दो टाइप से आ सकता है। कौन-कौन से टू टाइप्स बच्चों? फर्स्ट था अगर एक लार्ज मैग्नीट्यूड का फोर्स है वो शॉर्ट ड्यूरिंग ऑफ टाइम के लिए अप्लाई किया जाए, या फिर एक स्मॉल मैग्नीट्यूड के फोर्स को लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए अप्लाई किया जाए, मतलब छोटे से फोर्स को लंबे टाइम तक अप्लाई किया जाए। ये दो टाइप्स, दो तरीके थे अपने पास। और यहां से पता चला कि किसी भी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी में अगर चेंज करना है तो दो फैक्टर्स पर डिपेंड करेगा वो चेंज, फोर्स और टाइम इंटरवल पर। फिर हमने देखा कि ये जो फोर्स और टाइम इंटरवल है इन दोनों का मल्टीप्लाई ही क्या है बच्चों? इंपल्स है। और इंपल्स को रिप्रेजेंट किया जाता है आई वेक्टर से, और this is a vector quantity. और इंपल्स का फॉर्मूला कितना है? Force into force into time interval. Clear हुआ कि नहीं हुआ बच्चों? बहुत बढ़िया। इसके बाद में हम पढ़ते हैं इंपल्स मोमेंटम थ्योरम। देखिए इंपल्स मोमेंटम थ्योरम पढ़ने से पहले आपको इंटीग्रेशन के बारे में कुछ पता होना चाहिए। हालांकि इंटीग्रेशन की एक, अ, वीडियो है वो मैं आपको, अ, इस टॉपिक को करवाने से पहले मैं सेंड कर दूंगा, ठीक है, जिसके अंदर आपको इंटीग्रेशन के बारे में पूरी डिटेल मिलेगी। लेकिन यहाँ पर क्या-क्या यूज कर रहे हैं वो इसी वीडियो में मैं थोड़ा सा, अ, आपको दोबारा रिमाइंड करवाता हूँ। देखिए हम यहाँ पर देखेंगे कि एक वैल्यू है dt। अगर आपको dt का इंटीग्रेशन करना पड़े तो ये जो सिंबल है बच्चों वो बोला जाता है इंटीग्रेशन का सिंबल। ये किसका सिंबल है? इंटीग्रेशन का सिंबल। और इस चीज को क्या बोलेंगे? इंटीग्रेशन ऑफ dt बोलेंगे। और dt का इंटीग्रेशन कितना है बच्चों? वो होता है t। Integration होता क्या है? इंटीग्रेशन है ये dt है ना, ये आपके पास एक छोटी सी वैल्यू है। जब आपको किसी भी चीज की छोटी सी वैल्यू पता हो तो आप उसका इंटीग्रेशन करके बड़ी वैल्यू, मतलब बड़ी वैल्यू प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। आपको यहां पर dt, आपको एक शॉर्ट टाइम पड़ा, पता था, छोटा सा टाइम पता था dt, आपको क्या चाहिए? फुल टाइम चाहिए। फुल टाइम कितना होगा? t होगा। तो आप dt का क्या करोगे? इंटीग्रेशन करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा बच्चों? बड़े वाला टाइम, पूरा टाइम मिल जाएगा। तो मैंने dt का क्या किया? इंटीग्रेशन किया, तो मेरे पास बच्चों क्या मिलेगा? टाइम मिल जाएगा t। अच्छा, ये जो इंटीग्रेशन होता है ना उसकी लिमिट भी होती है कई बार आपको दी हुई, जैसे कि टाइम की लिमिट दे दी किसी ने आपको t1 to t2, आपको dt का इंटीग्रेशन करना और लिमिट बोलते हैं बच्चों इसको t1 to t2, ठीक है। इंटीग्रेशन ऑफ dt limit है t1 to t2, इसकी वैल्यू क्या होगी? तो dt का इंटीग्रेशन तो t है, लेकिन इसके साथ में इसकी लिमिट भी दी हुई है बच्चों t1 to t2, उसको कुछ इस तरीके से लिखा जाता है राइट साइड में। और ये क्या होती है, ये जो ऊपर वाला है t2, इसे बोला जाता है अपर लिमिट, और जो ये t1 है बच्चों जो नीचे लिखी हुई है इसे बोला जाता है लोअर लिमिट। और इसे सॉल्व कैसे किया जाता है, ये जो t है इसकी जगह ये वैल्यू पुट करता हूं मैं, t2 इसे t की जगह पुट करता हूं। पहले हमेशा अपर लिमिट पुट की जाएगी और माइनस करके लोअर लिमिट इसकी जगह पुट की जाएगी। तो इस वैल्यू का सॉल्यूशन कितना है बच्चों, ये है t2 minus t1। समझ में आया? यही चीजें कुछ यहां पर यूज करेंगे हम, देखिए कैसे। When a force F vector act on an object for a short time interval dt, then impulse. अगर एक फोर्स है F vector, वो dt short time के लिए किसी भी ऑब्जेक्ट पर अप्लाई किया जाता है तो इंपल्स क्या होगा बच्चों? Impulse is equal to force into time interval. तो इंपल्स कितना आएगा? D I vector is equal to कितना? देखिए टाइम इंटरवल छोटा सा है तो इंपल्स भी क्या आएगा? छोटा सा आएगा। तो D I vector is equal to कितना बच्चों? एफ वेक्टर डॉट है डी टी। क्यों? फोर्स इनटू टाइम इंटरवल। आया कि नहीं आया? आया। आपको क्या पता चला है बच्चों, यहां से आपको छोटा सा एक स्मॉल सा इंपल्स पता चल गया। अगर आपको इसे टोटल इंपल्स में कन्वर्ट करना है, टोटल इंपल्स कितना होगा बच्चों? आई होगा। आई वेक्टर पता करना है तो अभी आपको बताया था जब आपको शॉर्ट चीज पता हो और आपको उसके, अ, लार्ज चीज पता करनी है तो क्या करेंगे, वहां का इंटीग्रेशन करेंगे। तो बच्चों इसका इंटीग्रेशन क्या, डी आई वेक्टर का इंटीग्रेशन कितना होगा? आई होगा। क्यों? dt का टी हुआ तो डी आई का आई होगा।
और इसका इंटीग्रेशन करो F vector dot D T का इंटीग्रेशन, इसका इंटीग्रेशन किया तो limit I T one to T two, और इसका इंटीग्रेशन करते हैं आप। देखो क्या बच्चों एफ है, फोर्स है, वो वेरी करेगा, फोर्स चेंज होगा? नहीं होगा। तो फोर्स किधर आ जाएगा बच्चों, फोर्स यहां से बाहर आ जाएगा। जो चीज वेरी नहीं करती वो इंटीग्रेशन के सिंबल से पहले आ जाती है। तो D I vector is equal to कितना बचेगा, F vector integration of D T limit T one to T two, ये वैल्यू बची आपके पास, इसे दे दी क्वेश्चन सेकंड। और आपको बताया था इस चीज को सॉल्व करके क्या लिख सकते हो आप, डी टी का इंटीग्रेशन कितना टी आया और लिमिट है T one to T two. फिर आप टी की जगह अपर लिमिट रखते हो पहले माइनस लोअर लिमिट, तो ये आपके I vector is equal to F vector T two minus T one, equation three आपके पास है। ठीक है, यहां से मैंने लिया from second law of Newton, Newton का सेकंड लॉ यूज में लेता हूं मैं। न्यूटन का सेकंड लॉ बच्चों अपने को क्या बोल रहा है, F vector is equal to DP vector upon D T. और अगर मुझे वैल्यू चाहिए डीपी वेक्टर की तो वो किसके इक्वल आएगी, इन दोनों का प्रोडक्ट आ जाएगा F vector dot D T. DP vector है बच्चों वो एक छोटा सा मोमेंटम है, और अगर मुझे पूरा मोमेंटम चाहिए तो मैं क्या करूंगा, इस वैल्यू का इंटीग्रेशन करूंगा। तो इंटीग्रेशन कर दिया मैंने, इंटीग्रेशन किसका, डीपी वेक्टर का। और मोमेंटम की लिमिट कितनी होती है बच्चों, P one to P two, मतलब ये जो वैल्यू है वो इनिशियल मोमेंटम है और फाइनल मोमेंटम कितना है, पी टू। क्लियर हुआ? और इधर इस वैल्यू का भी मैंने क्या किया, इंटीग्रेशन किया और limit I T one to T two. आपको बताया था फोर्स वेरी नहीं करेगा तो फोर्स किधर आ गया बच्चों, बाहर आ गया। ये वैल्यू कितनी बची, T one to T two, integration किसका, डी टी का। इसे दी इक्वेशन फोर। अगर मैं कंपैरिजन करूं इक्वेशन फोर एंड फर्स्ट का, अगर इन दोनों का मैं कंपैरिजन करूं किन किन का, इक्वेशन सेकंड और फोर का, सेकंड और फोर से मैं क्या लिख सकता हूं बच्चों, इनकी जो राइट हैंड साइड है दोनों की इक्वल है, है कि नहीं है, दोनों की इक्वल है, तो इनकी लेफ्ट हैंड साइड भी क्या होगी बच्चों, इक्वल होगी। मतलब मैं लिख सकता हूं I vector is equal to integration of DP vector limit P one to P two, आ सकती है बिल्कुल। और इसका जब मैं इंटीग्रेशन करूंगा बच्चों डीपी वेक्टर का, मतलब ये डीपी जो है वो छोटा सा मोमेंटम, इसका पूरा मोमेंटम कितना होगा बच्चों, पी होगा। तो वैल्यू आ गई पी वेक्टर, लिमिट कितनी पी वन से पी टू। और अगर मैं लिखूं वैल्यू यहां पर पी की जगह पर लिमिट रखूं तो पी टू माइनस क्या आएगी बच्चों, लोअर लिमिट पी वन। तो I vector is equal to कितना आया, P two minus P one. ये जो इक्वेशन फाइव है यही इक्वेशन है बच्चों इंपल्स मोमेंटम थ्योरम। ये इक्वेशन फाइव कौन सी है, इंपल्स मोमेंटम थ्योरम होती है। क्लियर है कि नहीं यहां तक बातें? बिल्कुल, बहुत बढ़िया। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, ये जो इंपल्स है वो किसके इक्वल होता है, वो होता है final momentum minus initial momentum. Final momentum और इनिशियल मोमेंटम का मतलब आप समझ रहे होंगे यहां पर। अगर कोई एक ऑब्जेक्ट था बच्चों एम मास का और वो you velocity से, अ, मूव कर रहा है और आपको वहां पर क्या पूछ लिया जाता है, मोमेंटम पूछ लिया जाता है, इनिशियल मोमेंटम, तो क्या आएगा, मास इंटू वेलोसिटी कितना, एम, एम यू।
अगर टी टाइम के बाद में बच्चों यही ऑब्जेक्ट है एम मास का, वो v velocity से मूव कर रहा है। वो किस वेलोसिटी से मूव कर रहा है? V velocity से मूव कर रहा है। और आपसे मैं पूछता हूं मोमेंटम, फाइनल मोमेंटम, तो वो कितना आएगा? एम वी वेक्टर आएगा। आएगा कि नहीं? बिल्कुल आएगा। और यहां पर अगर मैं चेंज इन मोमेंटम पूछूं तो final momentum minus initial momentum होगा। वैल्यूज पुट करता हूं मैं तो M V vector minus M U vector, M common आया, V vector minus U vector. ये वैल्यू किसकी है बच्चों? P two vector minus P one vector की। अगर यही है चेंज इन मोमेंटम। अगर यहां पर ये वैल्यू पुट करूं तो फॉर्मूला क्या बनेगा? देखिए I vector is equal to P two minus P one की वो वैल्यू पुट कर दी तो M V vector minus U vector. ये भी क्या है? ये भी है इम्पल्स मोमेंटम थ्योरम है। चाहे आप ये यूज ले सकते हो या फिर ये यूज ले सकते हो। तो बच्चों आज के वीडियो में आपने सबसे पहले इंपल्स के बारे में पढ़ा, फिर आपने पढ़ा इंपल्स मोमेंटम थ्योरम के बारे में। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।